टी सीरीज, एक बहुत बड़ी म्यूजिक कंपनी, एक बहुत बड़ा म्यूजिक लेबल इसके जो करता धरता, इसके जो बेसिकली ओनर थे दोस्तों वो थे गुलशन कुमार जी बहुती सब भी, बहुती नेक इंसान, ईश्वर पर विश्वास रखने वाले गुलशन कुमार जी गुलशन कुमार जी की बायोपिक आने वाली थी, जिसका नाम था दोस्तों, नाम है एक्चुली, वो है मोगल यह उनके बेट है, यानि की भुशन कुमार सहाब लेकर आ रहे हैं, अब दोस्तों मोगल फिल्म को लेकर रहना बहुत सारी चीज़े सामने आई हैं, मोगल फिल्म की शूटिंग शुरू हो गए थी, खिलारी कुमार इसमें मोगल बने हुए थे, यानि की हमारे लेट गुल साइनिंग अमाउंट था, वो भी वापस लोटा दिया दोस्तों, और उसके बाद सारी चीज़े सामने आती हैं, कि किसका नाम सामने आएगा वगेरा वगेरा, तो फिर उसके बाद आमिर खान जी का नाम सामने आ रहा था, कि आमिर खान, यानि कि हमारे जो Mr. Perfectionist हैं, वो मो कि तरफ से कोई सिगनल नहीं आते हैं, और ये नाम फाइनली ड्रॉप हो जाता है, अब दोस्तों, नाम सामने आ रहा है Sanju का, यानि कि Ranveer Kapoor का, Ranveer Kapoor ने Sanju बनकर ये तो हमें बता दिया, कि वो कोई भी उन्हें करेक्टर दो, तो वो उसमें च्छा जाते हैं, अब दोस्तों तो देखना इंटरस्टिंग ये रहेगा कि भूशन कुमार इस तरीके से अप्रोच कर रहे हैं Ranveer Kapoor को for the film Mogul, क्या वो उसे accept करेंगे या नहीं करेंगे, Ranveer Kapoor ने अभी recently ही एक बायोपिक में काम किया है दोस्तों, तो I guess Ranveer Kapoor थोड़ा टाइम ज़रू लेंगे, जिसकी वज सकती तो कि Ranveer Kapoor back to back I guess biopic नहीं कर सकते, well Ranveer Kapoor की तरफ से तो कोई अभी official statement सामने नहीं आ रहा दोस्तों, let's see क्या होता है, लेकिन भूशन कुमार जब भी इस बात का अलान करेंगे, सीना ठोक करेंगे, let's see, देखते हैं कि भूशन कुमार सहाब मोगुल के लिए किसे लेना आप किसे prefer कर रहे हैं ये बताईए, आपकी choice क्या है, comment section में ये बाते जरूर बताईएगा और इसी तरीके के interesting updates लाओंगा मैं राहूल भोच आप लोगों के लिए